नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है असम राज्य से, जहां असम राज्य के नए मुख्यमंत्री अब एक्शन में आ चुके हैं और एक्शन में आते ही उन्होंने अब बहुत बड़ा कदम लिया है। जो सर्बानंद सोनोवाल की सरकार में उन्होंने एक विधेयक पारित किया था कि सरकारी मदरसे असम राज्य में बंद किए जाएंगे और उनकी जगह पर अब सामान्य स्कूल खोले जाएंगे। तो देखिए, अब हेमंत बिस्वा शर्मा जैसे ही वहां के मुख्यमंत्री बने, उन्होंने सीधे ऐलान कर दिया, अपने अधिकारियों को साफ निर्देश दे दिया है कि जितने भी मदरसे जो पहले भंग कर दिए थे उनकी सरकार ने अब उन अधिकारियों को सख्त निर्देश दिए हैं। उन्होंने सीधे निर्देश दिए हैं कि जो भी मदरसे भंग किए गए हैं, सरकारी जो मदरसे थे असम राज्य में, अब उनको सामान्य स्कूल में कन्वर्ट जल्द से जल्द किया जाए। इसमें अब कोई भी देरी हेमंत बिस्वा शर्मा नहीं चाहते हैं। तो देखिए, नए मुख्यमंत्री बनते ही अब वो अपने रंग में आ चुके हैं, अब वो एक्शन में आ चुके हैं और असम राज्य में सबसे पहले उन्होंने देखिए किस तरीके से वहां जितने भी सरकारी खर्चे पे जो मदरसे चल रहे थे असम राज्य में, जो वहां पर एक धार्मिक शिक्षा देते थे सरकारी पैसे पे, जो वहां असम राज्य के लोगों की जो टैक्स पेयर की इनकम से जो वहां पर मजहबी और धर्म की आधारित शिक्षा दी जा रही थी और उनको न केवल एक छोटी मोटी रकम बल्कि 260 करोड़ का उनका बजट था जो ये मदरसे सरकारी खर्चे पे चल रहे थे। अब उनको वहां की सरकार ने सीधे सख्त निर्देश अपने अधिकारियों को दे दिए हैं कि इनको जल्द से जल्द सामान्य स्कूलों में कन्वर्ट कर दिया जाए और यहां पर बच्चों को सामान्य शिक्षा जो बाकी स्कूलों में चलती है सरकारी खर्चों पर। अब तो देखिए किस तरीके से असम राज्य के नए मुख्यमंत्री ने नए तेवर दिखा दिए हैं और अब जो असम राज्य में जो पहले कहा जा रहा था कि अब धीरे-धीरे वहां पर मुस्लिम आबादी बढ़ती जा रही है और उसके बाद जो शिक्षा में भी पैठ बन गई थी धार्मिक शिक्षा की, अब उनको वहां की सरकार ने पूरी तरीके से अब शिक्षा को भी अब हेमंत बिस्वा शर्मा ने पहले ही कार्रवाई करते हुए उन सभी मदरसों को अब सामान्य स्कूलों में बदल दिया है और 260 करोड़ रुपए इन मदरसों पर खर्च किए जाते थे असम राज्य द्वारा, तो अब इनको अब सामान्य स्कूलों में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। और जो अब लगभग इनकी संख्या जो मदरसे जो सरकारी खर्च पे चल रहे थे इनकी संख्या बताई जाती है 610 मदरसे ऐसे हैं जिनको पहले भंग कर दिया गया था वहां की सर्बानंद सोनोवाल की सरकार में, और अब हेमंत बिस्वा शर्मा आते ही उनको सख्त निर्देश दिए हैं। यह फैसला वहां के मुख्यमंत्री ने एक बैठक में ली जहां पर शिक्षा मंत्री भी मौजूद थे और वहां के वित्त मंत्री भी मौजूद थे। तो आपको बता दें वहां के शिक्षा मंत्री रानोज पेगू और वित्त मंत्री अजंता नियोग की बैठक उनकी उपस्थिति में यह फैसला लिया गया कि अधिकारियों को निर्देश दिए जाएं कि उन मदरसों को जल्द से जल्द सामान्य स्कूलों में बदला जाए और उन स्कूलों से सीधे अब बच्चों को एक सामान्य तौर पर जो बाकी बच्चों को शिक्षा दी जाती है धर्म के अलावा जो सामान्य शिक्षा होती है अब उसको दिया जाएगा। इससे पहले दिसंबर में उन्होंने ये विधेयक पेश किया था विधानसभा में और ये पास भी हो गया था कि जितने भी सरकारी मदरसे हैं उनको भंग कर दिया जाए और उनकी जगह पर सामान्य स्कूल बना दिए जाएं। तो यह फैसला जब वहां असम विधानसभा में जारी हुआ, जब पेश किया गया, तो इसके खिलाफ वहां के AIUDF के Badrudeen Ajmal इसके खिलाफ थे। Congress तो पहले से इसके खिलाफ थी, वो नहीं चाहती थी कि हेमंत बिस्वा शर्मा इस फैसले को अमली जामा पहनाए और वहां के जितने भी सरकारी खर्चे पे जो 260 करोड़ की मोटी राशि है उसके खर्चे पर जो मदरसे चल रहे थे उनको जारी रखना चाहते थे, बल्कि जारी ही नहीं उनको और बढ़ाना चाहते थे। लेकिन हेमंत बिस्वा शर्मा ने एक झटके में उन सारे मदरसों को बंद कर दिया और अब वो चाहते हैं कि इनको अब स्कूलों में बदल दिया जाए जहां पर बच्चों को आधुनिक शिक्षा दी जाएगी, कंप्यूटर की शिक्षा दी जाएगी, न केवल उनको कंप्यूटर की बल्कि ज्ञान विज्ञान की शिक्षाएं और उनको प्रयोगशालाओं की शिक्षाएं भी दी जाएगी। तो ये बहुत बड़ी कार्रवाई है कि वहां के हेमंत बिस्वा शर्मा ने अपनी जैसे ही उनकी गवर्नमेंट बनी, जैसे ही वो मुख्यमंत्री बने, तो उनके बाद ये पहली कार्रवाई है। और इसके बाद आने वाले समय में जैसे कि उनके मुख्यमंत्री बनते ही उन्होंने अपने तेवर दिखा दिए थे, जैसे ही उन्होंने मुख्यमंत्री बने थे उसके बाद कहा था एनआरसी की प्रक्रिया को जल्द से जल्द पूरा किया जाएगा। तो ये तो ये बहुत बड़ी खबर है कि जिस तरीके से शिक्षा में भी अगर आप सरकारी खर्चे पर किसी और धर्म की शिक्षा दे रहे हैं तो बाकी धर्मों की शिक्षा क्यों नहीं दे रहे हैं। लेकिन अब हेमंत बिस्वा शर्मा ने इस बहस को ही बंद कर दिया और अब जो वहां पर मजहबी शिक्षा दी जा रही थी उसको बंद कर दिया है कि जो राशि थी अब उसका सदुपयोग वहां की आम जनता के, आम छात्रों के लिए किया जाएगा और उनके लिए सामान्य स्कूल खोले जाएंगे जिसमें सभी धर्मों के बच्चे जा सकते हैं। सरकारी खर्चों पर चलने वाले मदरसों के अलावा जितने भी वहां अनरजिस्टर्ड और जितने भी निजी हाथों में जो मदरसे चल रहे हैं उनके लिए भी वहां के सरकार ने पहले ही ये घोषणा कर चुकी है कि उसमें भी ये सुनिश्चित किया जाए, जो पंजीकृत मदरसे होंगे निजी हाथों में उनमें भी ये सुनिश्चित किया जाए कि आधुनिक शिक्षा जैसे गणित और विज्ञान का उसमें पूर्ण रूप से उसमें उन पाठ्यक्रमों में उनका भी योगदान रहे, उस विषय को भी उस मदरसों में पढ़ाया जाए। तो ये भी सुनिश्चित किया जाएगा वहाँ की गवर्नमेंट द्वारा कि क्या उन बच्चों को विज्ञान और आधुनिक शिक्षा भी दी जा रही है वहाँ के धार्मिक शिक्षा के अलावा। तो जिस तरीके से हेमंत बिस्वा शर्मा पहले भी उनके बयानों से लग रहा था कि वो अब असम राज्य में ऐसी कोई भी चीज़ नहीं करेंगे जिससे लगेगा कि असम राज्य में एक ही समुदाय का वर्चस्व या उनका ही पक्ष लिया जाता है, तो उन्होंने दिखा दिया है कि जिस तरीके से तो सच्ची रूप में जिसे सेक्युलरिज्म का पैमाना कहा जा सकता है वो हेमंत बिस्वा शर्मा ने स्थापित कर दिया है। क्योंकि अगर एक राज्य में सरकारी खर्चों पर एक ही समुदाय के एक ही धर्म की शिक्षा दी जाएगी तो ये कहीं भी किसी भी अन्य धर्म के लोगों को कोई भी इसका समर्थन नहीं करेगा।
तो अब यह बहस अब असम राज्य में खत्म हो चुकी है कि सरकारी पैसे पर अगर कोई मदरसा चल रहा है तो अब वो असम राज्य में नहीं होगा और अब हेमंत बिस्वा शर्मा ने उनको भंग कर दिया है और अब उनके स्थान पर अब स्कूल बनेंगे जो सामान्य स्कूल बाकी स्कूलों की तरह होंगे। इससे पहले जब सर्बानंद सोनोवाल की गवर्नमेंट थी उसमें उन्होंने कहा था कि मतलब जो वहाँ असम राज्य के जो मियाँ हैं अगर वो BJP को वोट नहीं देते हैं तो उनको मियाँओं का वोट नहीं चाहिए। तो ये बहुत बड़ी बात थी कि कोई नेता जो इतने बड़े ओहदे पर है किसी पार्टी में, जिनके बयानों से न केवल उनकी वोट बैंक कम हो सकती है, न केवल उनके वोट शेयर घट सकते हैं, उसकी परवाह किए बिना उन्होंने बहुत बड़ी बात कही थी कि उनको अगर असम राज्य के जो मियां हैं उन वो वोट नहीं देते हैं BJP को तो BJP को भी उनका वोट नहीं चाहिए। और जो उन्होंने ये भी कहा था कि जो वहाँ के मियां हैं जिन्होंने वहाँ की न संस्कृति अपनाई न वो असम राज्य की भाषा को अपनाया, उनका वोट BJP को नहीं चाहिए। तो देखिए हेमंत बिस्वा शर्मा जो पहले भी अपने तेवर के लिए जाने जाते हैं और अपने कड़क फैसलों के लिए जाने जाते हैं, अब उन्होंने एक आते ही अपने बड़े कदम से ये संकेत जाहिर कर दिए कि आने वाले समय में अब असम राज्य में बहुत बड़े-बड़े फैसले लिए जाने बाकी हैं। और इसमें सबसे पहले जो कदम है वो एनआरसी का है। जिस तरीके से पिछली सरकार में एनआरसी प्रक्रिया चल रही थी, अब उन्होंने कहा है कि इसमें तेजी लाई जाएगी और जल्द से जल्द एनआरसी को पूरा किया जाएगा। और जो वहां के लोगों का टैक्स पेयरों की इनकम है उसका जो हिस्सा है वो जो गवर्नमेंट को जाता है कर के रूप में, उसका अब सदुपयोग होगा और दो सौ कर, दो सौ साठ करोड़ की ये राशि अब अच्छे काम में इस्तेमाल होगी। जिस तरीके से असम राज्य के मुख्यमंत्री ने ये फैसला लिया है, ये देश के अन्य राज्यों के मुख्यमंत्रियों के लिए भी एक उदाहरण है कि किस तरीके से जो शिक्षा में जिस तरीके से आए दिन ये बहस होती रहती है कि शिक्षा में किस तरीके से एक पक्ष का झुकाव ज़्यादा हो रहा है, एक समुदाय के लोगों के बारे में ज़्यादा उनके पक्ष रखे जा रहे हैं, तो ये बहस भी अब खत्म होनी चाहिए। और जिस तरीके से हेमंत बिस्वा शर्मा ने उदाहरण के रूप में ये पेश किया है कि अब शिक्षा में जो सरकारी खर्चे पर शिक्षा दी जाती है उसमें कोई भी धर्म के आधार पर कोई भी शिक्षा नहीं दी जाएगी, ये अन्य राज्यों को भी ये सीखना होगा। और जहां भी सरकारी खर्चे पर मदरसे चल रहे हैं या कोई भी मजहबी तालीम देने वाले जो भी सरकारी खर्चे पे चल रहे हैं, उनको जल्द से जल्द बाकी सरकारें भी भंग करें और वह उनको सामान्य स्कूलों में कन्वर्ट करके सभी लोगों के, सभी समुदाय के लोगों के लिए उस परिसर को, उस विद्यालय को, उस प्रांगण को, उस सभी धर्मों के लोगों के बच्चों के लिए खोलें, ताकि ऐसा ना हो कि धर्म विशेष के लोग ही एक ही परिसर, उस परिसर का लाभ उठा सकें जो सरकारी खर्चे पर बाकी लोगों का भी हक बनता है। तो ये बहुत बड़ी खबर है और बाकी में आने वाले समय में बाकी राज्यों को भी इसका संज्ञान लेना चाहिए और अपनाना चाहिए ऐसी नीतियों को जो धर्म के आधार पर किसी के साथ भेदभाव नहीं करते। तो अब देखना होगा कि आने वाले समय में हेमंत बिस्वा शर्मा किस तरीके के फैसले लेते हैं। तो देखते रहिए तब तक हमारा चैनल। जय हिंद।